इस्तिफा देना चाहिए इस्तिफा देना चाहिए हम भारतिय लोगों के बीच देश और सम्विधान के खिलाफ अन्याए पर हमारे ग्रह मंत्री को इस्तिफा देना चाहिए ग्रह मंत्री को इस्तिफा देना चाहिए हमारे देश वासियों के बीच में अन्याए पर रोक लगानी चाहिए हमारे देश के सम्विधान के प्रति अन्याए पर रोक लगानी चाहिए हमारे प्रत वन्याए तए कर दो कर दो बोल ठीक है अहाँ नमस्कार पुलिटेन में आपका स्वागत है मुंबई में किन-किन यगों पर बंबला सोने वाला है इसमें कौन-कौन शामिल है और सुरक्षा पलोने राजे के बचाओ के लिए क्या-क्या एक्शन लिया है इसके बारे में हमें अब तक जो खबर मिली है उसके बारे में हम आपको बताने जा रहे है खबर मिली है कि पाल गर में इस सिलसले में कुछ लोगों को अरेस्ट किया गया है सूचना है कि आतंगवादियों का लिडर पुलिस के हाथ चड़ गया है ग्रह मंत्री के लोगों का कहना है कि राजे में फैल रही आतंग की कदविधियों के खिलाफ उनकी पकड़ मजबूत होती जा रहे हैं ग्रह मंत्री का कहना है कि सभी आतंगबादी जल्द ही पकड़े जाएंगे मंत्री जी का कहना है कि राजे में अलग अलग जगों पर बंबलास्ट करने वाले आतमगादियों को पोलिस बूरने में चुटी हुई है वहीं दूसरी ओर साइबर सेल का कहना है कि मुंबई में प्राइबिट सेंटर से ये मेल भेजा गया है और ये सच है ये जोट ये पता नहीं उस दिनों से ऐसी गलत आफवा फैलने की वज़े से पुलिस प्रशासन और पप्लिक के बीच में डर पैदा हो गया है वो सकता है ये दूसरा मेल भी आफवा फैलाने के लिए भीजा गया हो पुलिस आयूत का कहना है कि कभी-कभी स्टुडेंट भी इस तरीके की हरकते करते हैं और इस तरीके के अफवा से पुलिस का टाइम बरबाद होता है इसलिए कई बार ऐसे केसों को नजर अंदाज करना पड़ता है लेकिन फिलाहाल पुलिस डिपार्टमेंट का कहना है कि मुंबई में अलग-अलग जगों पर बंबलास्ट होगा ऐसा जो मेल मिला है उसको लेकर हम चुप-चाप नहीं बैठ सकते हैं ऐसी परिस्तिती में ग्रह मंत्री ने सबको एक चुट को कर एक्शन लेने की बाद कही है है हुश हुश हह हुश हुश में हैं खुए कर दो हरा, पहर हम चाल, मुझ चाल, पकाईब hell time, this! कर दो कर दो कर दो हां कौन बोल रहा है ठीक हे ठीक ? हम पहुच गैं मैं बात में बात करता हूं मैंने खाना आ बात में बात करता हूं करता हूं पॉनफे सर मुंबई में होने वाले बंबिसफोटों के बारे में आपको क्या जानकारी मिली है जो मेल मिले हैं वो सही है या गलत सर बिसफोट के बारे में आपको जो खबर मिली है वो कहां से मिली है इस केस की जो तैकिकात कर रहे हैं उनका नाम है मुंम्मत इकबाल जो अपना काम बहुत अच्छे से कर रहे हैं आप रिपोर्टर लोग भी बड़े अच्छे से काम कर रहे हैं सर पिछले कुछ दिनों से लोग डर के साए में जी रहे हैं और उनके साथ अन्याई भी हो रहा है इसके पीछे आतंकवादियों का हाथ है इसके बावजूद भी आप एक्षन क्यों नहीं ले रहे हैं मैं कह रहा हूँ ना इस केस की तहकिकात मौहमद इकबाल कर रहे हैं इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कह सकता राज्य के लोग जो डर के साए में जी रहे हैं सब कुछ पुलिस के हाथों पे छोड़ करके सारे दल एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं हाथसे को काबू करने के बज़ाए सब आपस में लड़ रहे हैं इसके बावजूद भी आप अपने परिवार से मिलेगे करो मेरे पत्रकार भाई हो जरा रास्ता भी तो छोड़ो मंत्री जी की बीवी को यहां डिलीवर के लिए एड्मिट किया गया है इस तरह कि बाते करने के लिए हम बाद में समय निकाल कर इंट्रव्यू के लिए बुलाएंगे आपको अभी आप लोग जाईए जाईए आसर आप चलिए ना चलिए ना सर आपने कोई जवाब नहीं दिया है दोस्तो मेरी बात सुनो तुम किस चैनल की वज़े से मुझे उकसा रहे हो हाँ कुस दिनों में तुम्हारी उम्र भी बढ़ जाएगी मैं भी एक इंसान हूँ साथ मैं पती हूँ वही फर्ज निमाने आया हूँ शादी के 10 साल बाद आज मेरा एक बच्चा होने वाला है इस समय पती और बाप का फर्ज निमाना मेरे लिए बहुत ज़रूरी है जो अपने परिवार को चला सकता है वही इंसान देश को चला सकता है सर आप भी मंत्री बनने से पहले एक आम आदमी ही थे घर परिवार के साथ आप देश की भी रक्षा करेंगे लेकिन फिर भी मेरे लिए ये सब सवाल करना बहुत ज़रूरी है एक इंसान का फर्ज वहां से शुरू होता है जहां से उसका परिवार मा बाप बहन भाई बीबी बच्चे और उन सभी लोगों के लिए एक वक्त का खाना थोड़े से प्यार जरूरत पढ़ने पर दवा ये सब जो देटा है वही एक जिम्मेदार इंसान होता है उसके बिना मंच पे भाशन देना बस सिक नाटकी होता है हाँ ठीक है ठीक है यहां डरने की जरूरत नहीं है जो भी केस मोहमद इकबाल ने लिया है उसे पूरा किये वेगर कभी नहीं छोड़ता है आप लोगों के लिए कोई नई खबर नहीं है आप लोग अच्छी तरह जानते हैं कि हम हारेंगी नहीं आप कॉपरेट कीजिए ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है अभी किस्थिती में आतंगवादियों पर रोक लगाने के लिए और लोगों के दिलों से डर निकालने के लिए आपने क्या किया है सुनो, हमारा ये देश भगवान का देश है गाट्स ओन कंट्री इसलिए, यहाँ पर पहला सवाल जो होता है उसका जवाब देने के लिए अरे, खुद साक्षात भगवान आते हैं आज की ताजा ख़वर मुंबई में तीवरता से बढ़ते हुए आतंग को रोकने के लिए इस केस को स्पेशल ओफिसर मुहमद इकबाल को सौपा गया है ग्रे मन्तरी अपनी बीबी के डिलिवरी के लिए अलाइट सूपर स्पेशलेडी हॉस्पेडल में अपने परिवार से मिलने गए हैं उन्होंने मीडिया के सामने ये बात कही कि मुहमद इकबाल इस केस के नए ओफिसर होंगे जो हर हाल में इस केस के सॉल्व करके रहेंगे ऐसा मन्तरी जी का मानना है कर दो हुआ है हाई अच्चू कहां जा रहे हो पापा को लेकर दोक्तर अंकल से मिलने जा रहे हूँ क्यों क्या हुआ हुआ है बताओ न अच्चू बताओ न कोई सर्प्राइज है नहीं बेटी ये डॉक्टर अंकल को एक तोफा देना चाहे है है न ये देखो ड्राइंग भी है ये डॉक्टर अंकल के लिए है जर्ण मुझे भी दिखाओ ना सिर्फ ड्राइंग ही नहीं गाना भी लिखा है अहां ऐसी बात है क्या गाउना जर्ण आकर सुनाओ मुझे भी तो सुनना है बाद में सुनाओंगी ताहो बाद में सुनाओ जर्ण मुझे बात अगाईंगी तेकल कर दो जो प्रॉड़ सुरी सारी क्या हो डॉक्टर कुछ नहीं दर्द काम करने के लिए इस्ट्रिप्ट दे रहा हूं सिस्टर जड़ा बालकुबाल सर को बुलाओ ना टीका सर्थ कहें ऊआ eigenlijk को बुलाओ काम करना गया हूं कि책ा मुο Forward अरे अच्चु तुम डॉक्टर अंकल से मिलने हैं डॉक्टर अंकल अभी बिजी है बेटी हम रूम पर चलते हैं डॉक्टर अंकल वो ही आ जाएंगे कितना टाइम हो गया अभी तक नहीं आए तुम चिंता मत करो वो आ जाएंगे इसको डॉक्टर अंकल को एक तौफा देना है इसका सर्प्राइज गिफ्ट है लाओ मुझे दो मैं दे दूँगे चलो बेटी हम चलते हैं चलो यह लड़की कौन है? अरे आप नहीं जानते? यह हमारे सर की बेटी है वो कॉलेज में प्रोफेसर थे चार महीने पहले उनका एक्सरेंट हो गया था अपनी फैमिली को खो चुके है यह इनकी बेटी है अच्चू उस हादसे में बस यह दो लोग ही बच पाए साहब चल नहीं पाते है पर उनकी बेटी एकदम ठीक ठाक है अपने पिता को सम्हालना खाना खिलाना दवा पिलाना सब अच्चू ही करती है बहुत ही प्यारी बच्ची है अग्ची हाई अच्ची हाई आप भी डॉक्टर साब ये क्या कर रहे हो एक इंसान इतना दर से तडप रहा है और आप उसकी पल्स चेक कर रहे हो उन्हें उठाओ जल्दी और लेवरूं में ले जाओ सर ये एक मंदरी की बीबी हैं डॉक्टर ये तुम्हारे लिए नौर्मल होगा लेकिन हम लोगे के लिए पहली बार है आप समझ गया आप ज़रा डॉक्टर बाल गुपाल सरको बुलाईए न अरे किसी को तो बुलाने दो इलाज तो शुरू करो आप पहले बाल गुपाल जी किजिए यस डॉक्टर बाल बोपल है सर मंत्री जी की बीवी को लेबर बेन हो रहा है उनको लेबर वोर्ड में शिप्ट करने के लिए जित कर दो इना दर्थ के कोई डिलिवरी हुई हो ऐसा कोई इतिहास नहीं है चाहे वो मंत्री की बीवी हो या किसी और की उस दर्थ के पीछे एक सुख का अनुभव है ये बात ओ लोग नहीं जानते थोड़ी दिर वेट करो होल्ड फॉर्द फॉर्द मूवेंट तिल यू डिलिवर हलो अहां ठीक है आगे बताइए इस दुनिया में उस मा के दर्थ को सम्मान देने में हम लोग आज भी पिठड़े हुए है समझे त्यान बढ़ गया है क्या और वैसे भी हमारे इस काम की कहा कदर होती है चलो रख्टव डॉक्टर मंत्री जी की बीवी को लेबर पेंट शुरू हो गया है तो और एक आदमी जादा होने वाला है ठीक है हजार वार्ड में एक लेबर रूम डालने का मेरा सपना है लेकिन समय पर हजार बच्चे हजारों का रोना धोना हजारों दिलों का पहलना उस पल का सुख कैसा लगेगा एक्सक्यूज मी मैंने क्यों गैनेकोलोजिकल स्पेशालिस्ट का कूर्स किया है यह तुम जानती हो न यह काम करने से जो मन को शांती मिलती है वो शांती मुझे किसी और काम में नहीं मिलती है एक नौजात बच्चा मेरे हाथों से भगवान के रूप में जन्न लेता है उन्हें लाने के लिए कहो और सभी को लाने के लिए को ओकी डॉक्तर, सर से बात हो गई, लेबर रूमे ले जाने के लिए कहा है, चलिए, क्विक फास्ट मैं बाने के लिए, क्याल सकता थेबर आए ले जाने के लिया को व्रूमे ले जाने कुई रखने के लëंप. कर दो कर दो कर दो कर को कर दो जो जो झौ जो आपका करूँ आपका करूँ एक प्योदु झापका करूँ आपका करूँ कि वह कुछ झाल झाल कि यह वह बच्चा हो गया से चाहिए अब च्छी कायब हो गए यहां से इसे को पताने चन्ना जाने गें बांगी डॉक्तर्स को भी मत बताना वेंगाई जैसे जोपिए भूल Fast दो खो फार्व टो जो खो प्योड्ती है कि उलो खो चाइए उलो प्योड़ खो ग। खो खो खोड़ीक का टे मृड़ी जो भूलो खोड़ खुब का ए प्युम से भने हैं इस पर भेंगा खड़ा है? ज्सक्ति को एक है? दरने की कोई बात नहीं है अरे आप कहां जा रहे हैं अंदर जो है वो राज्य मंत्री जी की वीवी है अरे कहां जा रहे हो मेरी तो कोई सुनता ही नहीं को रहे हैं यूगीड इन के माघ बहुते हैं आहे हैं जहीं करता नहीं हो अर है बास रखे बेल्म Always को कई से तोस Isत तोस्टा बुस्कें ृ युम्मया बहुते हैं को इन ढू visitor कहा हैं बुम्मा सुनते हैं कौन है यहाँ वेड़ दोक्तर पाल कोपाल कौन है तुम दोक्तर पाल कोपाल और यहाँ क्या कर रहे हो यही सवाल यही सवाल तो इस राज्ये के लोग कई सालों से मुझसे पूछ रहे हैं आप इनी बच्चों को ढूंटे हुए आए ना तीन नवजाद बच्चे आखिर यह क्या पागलपन है? अगर एक बिकत मा के बढ़ा है ना तो इन्हें उड़ा दूँगा अरे इन बच्चों को पैदा हुए ठीक से एक मिनिट भी नहीं हुआ अभी तक इन बच्चों ने अपनी मां का दूद तक नहीं पिया है आखिर तुम चाहते क्या हो ऐसे ही मुद्दे पे आ जाओ मुझे इन तीनों में से एक चाहिए बताओ इन में से हूम मिनिस्टर का कौन सा है डॉक्टर मिनिस्टर का बच्चा कौन सा है अगर आपने मुझे सच बता दिया तो मैं बाकी दो बच्चों को छोड़ दूँगा नहीं तो तीनों को उठा ले जाओंगा ए बाल गोपाल इतना टेंशन में क्यों है बताओ नो मिनिस्टर का बच्चा कौन सा है सुनो मिस्टर इन बच्चों की तरफ देखो इन्होंने आपका क्या भी गड़ा है इस सवाल से कोई फाइदा नहीं होने वाला और ये बाद तुम अच्छे से जानते हो तुमने पहचान लिया तो ठीक है नहीं तो तुम जाओ यहां से आप कौन है और आप क्या चाते है आपके गुस्से के वज़ा क्या है देखिए यह अभी अभी पैदा हुए है मासे मिल नहीं पाए और ठीक से रोए भी नहीं है इन्होंने क्या भी गड़ा है आखिर आपका मकसद क्या है यह तो मैंने जानता लेकिन इसका अंजाम पुरा होगा वेरी गुड डॉक्टर बाते अच्छी कर लेते हो अभी आपको डाउट है न कि मैं कौन हूँ कहां से आया हूँ मैं सैफ उत्दीन हूँ आजादी की लड़ाई लड़ने वाला एक योद था और इसे लिए होम मिनिस्टर के बेटे को यहां से उठा के ले जाऊंगा और अपना मकसद पूरा करूंगा इसलिए डॉक्टर मेरे सवाल का जवाब दे दे उसी में तुम्हारा फाइदा है इन में सो होम मिनिस्टर का कौन सा है बताना हूँ ठीक है बताता हूँ लेकिन पहले चेक करने दो ओके तुम्हें एक अच्छे इंसान हो मैं जानता हूँ इसलिए तुम पह भरोसा कर रहा हूँ पहले बच्चों के हाथों से टैग्स निकाने होगी नहीं तो और परिश्यन होगी अगर जरा भी शक हुआ इसे तो तीनों बच्चों की जान खत्रे में पढ़ जाएगी लेकिन इस समय भगवान का आशिरवाद मिला और वो फोन पर बात करने में जोग गया सही वक्त पर मैंने उन तीनों बच्चों के हाथों से टैग्स भाड़ कर फैंक दिये कोई अंदर आएद उसे गोली मार देना मार ठीक है ठीक है ठीक है खदा आफिस यह है यह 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 या फिर यह इनको बैदर आफिर आफिर अंदा हुए एक मिनिट भी नहीं हुआ है मैंने पैजा नहीं भा रहा हूं बट आइविल ट्राइ लेकिन उससे पहले मेरा एक सवाल है इन बच्चों ने और ग्रह मंत्री ने आपका क्या भी गड़ा है इस अ और स्यादा सवाल मत कर कहते है ना जंग में सब चायज होता है मुझे अपना मकसद पूरा करना है अभी भी तेरे पास टाइम है डॉक्टर बता देने तो मार दूँगा चल्दी से पता इन में से कौन है वो वो बच्चा मुझे हर हाल में चाहिए बाल को पाड़ा इस मकसद को पूरा करने का हुक्म मुझे उपरवाले में दिया है क्या उपरवाला यही चाहता है कि ये तिनों बच्चे मर जाए जड़ा इन बच्चों की तरफ देखो यही भगवान के माया है एक बात गौर से सुन लो इन तीनों मासुम बच्चों का इस्तेमाल करके तुम सारा इलजाम उपर वाले पर मट डालो एई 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 नहीं अपनी बगवास बन कर तुम लोगों को पैसे चाहिए ना पैसा पैसा किसको चाहिए तुझे और तेरे पूरे राज्य को खरीद सकता हूँ इतना पैसा है मेरे पास पुलीस कस्टेडी में हमारा मेडिकल प्रोफेसर है उसे हमें वापस छुडाना है इसलिए तु अपनी फालतू की बकवास बंद कर और बता इन में से मिनिस्टर का बच्चा कौन सा है और नहीं बताना है तु जा यहां से और तु क्या सोचता है कि तेरी बातों से मैं अपना मकसद बदल दूँँगा ये मैं जानता हूँ लेकिन इन बच्चों को बचाये रखने के लिए इन्हें एक दवा देना बहुत ज़रूरी है और अगर इनकी चान बचानी है तो मेरा बहार जाना बहुत ज़रूरी है वरना ये मर जाएंगे तो मरने देना जब ये मरने ही वाले हैं तो इनकी जिन्दगी क्यों बचा ना चाहता है। डॉक्टर, ये बदा दे किस में से मिनिस्टर का बच्चा कौन सा है। उसके बाद तू दो बच्चों को आराम से लेके चला जा। नहीं तो… तुम्हारी जरूरत पुरी करने के लिए बच्चों का जिन्दा रहना ज़रूरी है। अगर इने कुछ हो गया तो बाहर सभी लोग भड़क जाएंगे। मैं आपकी मदद करूँगा। लेकिन इसके लिए मुझे बाहर जाना ज़रूरी है। इजाज़त दीजिए। प्लीज। तु जा सकता है। लेकिन अगर तुने बाहर जाके पुलीस को बताने की कोशिश की ना तो मुश्किल में पढ़ जाएगा। और इस हॉस्पिटल में कई सारे लोग हैं जो सब तबाह कर देंगे। इसलिए होश्यारी मत करना। अगर तु यहां लोटके नहीं आए तो फिर दुबारा लोटके यहां तुझे आना ही नहीं पड़ेगा। इस हॉस्पिटल के अंदर ही सब दफन होके रह जाएंगे। तेरे पास सिर्फ पंदरा मिनट है। अगर तुने होश्यारी की तो समझ लेना। सिर्फ पंदरा मिनट का वक्त है। अगर इन पंदरा मिनट के अंदर कुछ नहीं कर पाया। तो सिर्फ उन तीन बच्चों की जान ही नहीं बलकि पूरा अस्पताल खत्र में बढ़ जाएगा। और यहां के लोगों को पता चल जाएगा तो हंगामा हो जाएगा। किसी को पताए भीना और कोई दुरगट ना कटे भीना हूँ। मैं कैसे और किस तरह सब को बचाऊंगा। यह सब क्या है डॉक्टर। मंत्री जी की बीबी को आपने एगंटे से अंदर ही छोड़ दिया है। उनकी कोई खबर तक नहीं है और आप खूम रहा है। अरे डॉक्टर साथ कुछ तो जवाब दीजिए। अरे अस्पताल में मुझसे मिलने कई लोग आते हैं सभी से मिलता फिरू क्या। यह क्या हो रहा है। कोई ठीक से जवाब नहीं दे रहा। सब अपने-पने काम में बीजी है। मेरे बेटे की स्थिती और उसके पोस्ट के हिसाब से हम किसी बड़े हॉस्पिटल में जा सकते थे। पर सिर्फ आपकी वज़े से हम लोग यहाँ पर आये हैं। देखे माजी माजी आपके बेटे को कुछ नहीं होगा। आपके बेटे का सही इलाज चल रहा है। मैं बूद रहा हूँ ना चिंता मत किजिये, ओके? हेलो वैसे, आज कौन सा दिन है याद है न आपको? आप काम में बिजी होंगे, इसलिए मैंने सुचा मैं ही आपको यादिला देती हूँ क्या बात है? कुछ कहनी रहे? आज 6 दिसमबर है, आज हमारी शादे की सालगिरा है आज शाम को आते वक्त कुछ सामान लाना है, चल दी आईएगा, मैं इंतिसार करूँगी हुँ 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 बीन दयार सुन लो मेरी पुकार दुख के बादल खीरे नईया बीच भावर इसे तुम थाम लो हरी नाम से कष्ट है निटता भगत को दर्शन देड़ो दुख के बादल खीरे नईया बीच भावर इसे तुम थाम लो बादल खीरे नईया बीच भावर इसे तुम थाम लो पापी यो कातू अब तो नाश कर गीता में कहें बचनों को साध्य कर पापी यो कातू अब तो नाश कर गीता में कहें बचनों को साध्य कर कौरव की शरयंत्र से तुने द्रापड के तौलाज बचाएं सुन ले स्वामी तू तू ही मेरा भगवान है तेरे बीना कुछ भी अब तू ना संभ है दुख के बादल घीरे दुख के बादल घीरे नईया वीच भावर इसे तुम थाम लो मैं दूजे नईया थाम जो दूजे बादल तू मधुर मधुर ये तेरी ये मुस्कान कैसे समझो मैं तो हुना दान दिल में मेरे दर्द है क्रिष्णा भावना में बहती हो क्रिष्णा दर्द मुझे अब तो और नहीं अब सहना है जब जब तुझको देखू दिल को थन्रक मिलती है दिल नयार सुन लो मेरी पुकार दुख के बादल खीरे दुख के बादल खीरे नया बीच भावर इसे तुम थाम लो हरी नाम से कश्ट है निट का भगत को दर्शन देड़ो क्रिष्णा तेरे भरुसे से संसर है दुख के बादल खीरे दुख के बादल खीरे नया बीच भावर इसे तुम थाम लो क्रिष्णा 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 सर इसे लपटने के लिए कुछ लेकर आओ ओके डॉक्टर अब क्या हुआ डॉक्टर आदा घंडा रुकिया मैं आभी आता हूँ डॉक्टर आप कहा जाए राउंड्स पर जाना है बहुत सारे पेशन्स रखना पड़ता है सिर्फ मंत्री की बीवी नहीं और भी कई पेशन्स है और मेरी नजर में सभी एक बराबर है मुझे जाना ही होगा अगर आपको तकलिफ हो रहे तो हम लोग सिप्ट हो जाते हैं हम लोग जाने को तयार हैं आप लोग बहुत बीजी होंगे आप को एक्सपिरेंस भी बहुत होगा लेकिन हम लोग वैसे बिल्कुल भी नहीं हैं पहलो तो आप अंदर जाईए या फिर हमें सिप्ट होने का नुमती दीजिए इससे आगे कुछ मत बोलिए चाहिए आप जाहिए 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 बेबीज अब सिर्फ पांच मिनट बाकी हैं सिर्फ मैं ही नहीं इस हॉस्पिटल में तुम लोग तुम्हारे माँ बाप सारे डॉक्टर्स सब एक साथ ऊपर जाने वाले हैं मुझे तो मेरी जन्नत नजर आ रही है और मैं धीरे धीरे करके उसके करीब पहुंस रहा हूं और मैं जानता हूं कि डॉक्टर आएगा ही इस कमिंग ही इस कमिंग ही इस कमिंग कि मुझे जाँ ही झाले हैं अग मैं गॉक्टर्स कि उप सक्वर्ण बग्टर्स कि इस बड़ती कि दिए कि अबदे इस कि अबदे कि अेक सा चबदे कर दो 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 कर दो कर दो कर दो कर दो हलो, हलो, अरे फॉन भी नहीं लग रहा है, हाँ सिस्टर क्या हुआ, क्या बात है इलाज हो रहा है, डॉक्टर अभी अंदर है है ना अंदर दीदी, दीदी बहुत देर हो चुगी है, डॉक्टर अंकल कहा है डॉक्टर अंकल अभी बिजी है, अच्चू को क्या चाहिए पर डॉक्टर अंकल कहा आ गए है डॉक्टर अंकल बहुत बिजी है, जैसे ही फ्री होंगे, उसके बाद अच्चू से मिलने आ जाएंगे सुभा से डॉक्टर को ढूनने में लगी है, डॉक्टर से मिलके उन्हें एक तौभा देना चाहती है, एक गाना भी सुनाना चाहती है अब ये बेशारी क्या करें, हर जगा ढूनते हुए आ रही है क्या रही है क्या है क्या है प्रेट प्रश्डेश की यह दो अख अख वाल वहां सब्सक्सक्ट करने को रहा है अइब दोक्तर अंकल वेरी गुद्टर युवर अज़िय्स बाकप है फसले दिर युएमिना बाकी ता अच्वर अंगल अच्वर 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 कि दॉक्टर कि मोथ हमारा पीछा कर रही है मैं अपना काम कर रहा हूं तुम अपना करो मैंने कहा था ना उसे डिफीज करो साइफु दिन उसे डिफीज करो हाँ सब ठीक है झाल झाल पहाज मत करना पूरे होस्पिटल को हमारे आदमियों ने खेर रखा है चला की बिल्कुल भी मत करना मेरे पास जो पॉम है उस गट्टी गट दबाने से पूरे होस्पिटल में तबाही मच जाएगी अगर तू होस्पिटल को बचाना चाहता है न तो तुझे मेरी बात माननी पड़ेगी जल खड़ा हो जा कहाँ जा रहे आप वैसे इस खाने में कौन सा जहर मिलाया है तूने खाने में जहर मिलाके मुझे खत्म करने की सोच रहा है तू अब तक मेरे आदमियोंने होमनिस्टर को अगवा कर लिया होगा मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ जो खाने में जहर मिलाओ मेरा काम जान लेना नहीं जान बचाना है और ये मेरा फर्ज है मैं खाने में जाइमार तू डॉक्टर, मेरी बात सुनो, बच्चों को आईसीओ में शिफ्ट करो, ओके डॉक्टर एई इश्वर, ये क्या है, मध्यराज को डरा कर लोगों में डर पैदा करने के लिए आज मुमय में जो होने वाला था, पाँज जोंगे उपर बंस फोट, उसके बारे में थोड़ा सा डाउट है, परेशानिया बढ़ती जा रही है, प्रिया सब कुछ जानती है, और उपर से वो मीडिया में काम कर रही है, वो कुछ न कुछ इसका उपाय निकालीगी, इस खबर से सैफ उदिन का कंप्पिटर इस्तमाल करके इस खबर को मैंने उन तक पहुचाय था, हलो? okay, या कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अल्ला के करम से काम हो गया है मंतरी को हमने उठा लिया है हम लोग अभी ठीरिस को उपर है उस मंतरी का बच्चा तेरे पास तो है न उस बच्चे को लेकर तो उपर आ जा कुछ नहीं मैं कर पाया कर दे माफ तू मुझे को तेरा बदला लूगा मैं तो एक एक को चुम कर मारूँगा मैं तो कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया क्या बच्चा तुछ नहीं मैं तो कुछ वाना हस्ती और खेलती रहती थी तू आखों का तारा तू ही तो थी कहां गये हस्ती और खेलती रहती थी तू आखों का तारा तू ही तो थी याद तेरी आते है अब कैसे जिऊंगा मैं कुछी नहीं मैं कर पाया तुझको न बचा पाया दुश्मन के नजरों में क्यों चड़ी उसने है चेना दुनिया मेरे लोगा दुश्मन के नजरों में क्यों चड़ी उसने है चेना दुनिया मेरी भूली थी तू मासूम थी तेरे बिन कैसे जिऊंगा मैं कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको न बचा पाया कर दे माफ तू मुझे को तेरा बदला लूगा मैं तो एक एक को चुमकर मारूंगा मैं तो कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको न बचा पाया कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको न बचा पाया सब्सक्राइब कर दुझको यस महमाद इकबल सर अधिक्राइब यस तिस प्रिया बाल-गोपाल सर अधिक्राइब आप से एमिल प्लीस चेक जड़ी और अधिक्राइब और उछेए करता है कर दो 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 झाल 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 सर, बच्चों को वाड में ले जाकर रखना है क्या? हाँ, और उनके परेट्स को खबर कर देना सर, ये बच्चे किसके हैं? ये पैचानना मुश्किल होगा क्योंकि उनपर टैग नहीं है सर बच्चे किसे कन किष्ड़ एंदे तुरूए कर दो कर दो मलिका सामदन टहा है कहा है Okay, next reports WiFF व्हाफ साघ्रिया तोमस, स्टेलिगे सब्सक्राइब करेंगे तो कम से कम दो देन लग जाएंगे सब्सक्राइब करेंगे तो कि ने लग च वाय जा है कर दो कर दो कर दो सिस्टर दिनिश को भुलाओ जाओ जल्दी करो कल शाम को आते वद्ट क्या क्या हुआ मैं बताओ तुमको कुछ नहीं कुछ भी नहीं हुआ मैं तो ऐसे ही मजा कर रहा था मेरे मोबाइल के रेंज ना भी मिले तो भी बात कर लेता हूं मैं दिनिश जी डॉक्टर बालगोपल बुला रहे हैं अच्छा आता हूं जाने मन तुम अपना फोन निकल कर दो वो कहा ना फोन दो लीजे सर झालगोपल झालगोपल कैसे झालगोपल कर दो हिए यच्छा रहां रहा हूं कि अगए जके अजया हे इंग अगए तो अगए कि अगर दियर सिस्टर, दोनों बच्चों को यहां लेकर आओ सिस्टर, दोनों बच्चों को यहां लेकर आओ सिस्टर, दोनों बच्चों को यहां लेकर आओ प्रवास के बच्ची है, ओके डॉक्टर जही है, ओके बच्चादो से जगाँ, जही है जए आदीक दोगाँ, जैए, ओके बच्चा करें उसका है जएके बच्चे ठाफ्चेशने है जही है, जैसे जए है जए मैं इथर चुप जाता हूं मंतरी जी की बी बी का डिलिवरी केस नहीं हो रा है तो क्या हुआ अरे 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 तो तो आउट बाल गोपाल ये मस सोच की तू जीत क्या तेरे इस कारणामे की वज़े से तुझे कुछ पल में अंजाम भुगतना पड़ेगा और कुछी पलों के बाद इस अस्पताल को हम लोग बम से उड़ा देंगे यही तेरी सजा है इस अस्पताल में हमने टाइम बम रखा है और वो किसी भी समय फट तकता है तूने क्या सोचा डॉक्टर तू मुझे दोखा देनेगा अब तेरी ये वज़ा से यहां सारे लोग मारे जाएंगे और ये एक बार है और ये वाल्टी हास रजएगा और इन सब की पज़ा तू है डॉक्टर सिर्फ तू अब मैं दिख्टा हूँ डॉक्टर तू इस होस्पिटल कैसे बचाएगा दबाह होने से डॉक्टर साब डॉक्टर साब डॉक्टर शेयर जो इंसान अपनी खुद की मौत चाहता है उसे हम बचा नहीं सकते हम उससे बात करके ही काबू में ले सकते हैं बम का पता लगने में या बम के भर में पताने में अगर ये पीचे हड क्या तो कहीं लोगों की जान खत्र में पड़ सकती है वो या नहीं है इस खिड़की के तरफ से वो शाद भाग चुका है अज़की के टिए अज़की के अगए कर दो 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 झाल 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 मेरी जान झाल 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 सुन थाल झाल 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 दूत सब को बचाने आया देखो भगवान का दूत सब को बचाने इस फिल्म को दूसरे फिल्मों के मुकाबले खड़ा करने के लिए जिन लोगों ने मेरा साथ दिया है मैं उनका धन्यमाद करता हूँ कई दिनों और कई महीनों के मेहनत लगती है एक फिल्म को बनाने के लिए ऐसा मैंने अपनी आखों से देखा है लेकिन ये फिल्म सबसे अलग है सिर्फ इन साथ कैमरों की मदद से केवल 19 घंटों के भीतर ही हमने इस फिल्म को पूरा किया है ऐसा इसलिए हुआ कि लोगों ने मेरा बहुत साथ दिया है साथ कैमरों के द्वारा फिल्म बनाने की ये टेकनिक इंडिया में पहली बार सक्सेस हुई इसमें दिन राद बिना आराम किये जिन्होंने योगदान दिया मैं अपने लोबना सर को और हमारे मेगा स्टार स्री मोहनलाल जी को अपनी टीम की ओर से और मेरी ओर से बहुत-बहुत धन्यवाद व्यक्त करता हूँ इस फिल्म के परडूसर हमारे किया चंदर सर को भी दिल की गहरायू से धन्यवाद देता हूँ और मैं ये मैसेज सभी देशवासियों को देना चाहता हूँ कि हमें आतंकवाद का मुकाबला निस्ठा के साथ मिलकर करना होगा आज मैं अपनी इस फिल्म के मात्यम से आप सभी देशवासियों को यही समझाना चाहता हूँ कि आतंकवादियों का कोई धर्म नहीं होता और ना ही कोई मजभ होता है आतंकवादि हमलों में शिकार हुए लोगों को मैं अपनी इस फिल्म समर्पित करता हूँ